Hello everyone, welcome to logicpathshala channel. आज का टॉपिक रहेगा Geography के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे जो कि आपके एग्जाम में बहुत बार पूछे गए हैं और ये इसका पार्ट थ्री रहेगा। इससे पहले इसके दो पार्ट आ चुके हैं और इस लेक्चर का पीडीएफ आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा जिसका कि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया गया है। So let's begin the session. Question number 141 is the tributary of river Indus which flows through Himachal Pradesh is. तो कौन सी ट्रिब्यूटरी है इंडस की जो आपकी हिमाचल प्रदेश में से फ्लो करती है? तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन डी चेनाब। बात करें अगर हम इंडस की तो इसकी कितनी ट्रिब्यूटरीज हैं? तो वे हैं पांच। कौन कौन सी? सतलुज, ब्यास, चेनाब, रावी एंड झेलम। और इसमें से जो आपकी सतलुज, ब्यास और रावी है ये आपकी फ्लो करती है इंडिया में, और जो आपकी चेनाब और झेलम है ये चले जाती है पाकिस्तान में। ठीक है। और बात करें अगर हम चेनाब की तो जो चेनाब है ये किससे मिलके बनती है? तो ये बनती है आपकी चंद्र और भागा जब ज्वाइन करती है तो बनाती है चेनाब। ठीक है। और जो आपकी चेनाब रिवर है ये one of the largest major tributary है इंडस रिवर की। ठीक है। Question number two is one latitude is equal to approximately how much kilometre? तो कितने किलोमीटर का होता है वन लैटिट्यूड? तो वे होता है अप्रॉक्सीमेट 111 किलोमीटर का। Next question is which of the following pairs of Indian state and tribal population are correct? Madhya Pradesh में बताया है लार्जेस्ट ट्राइबल पॉपुलेशन, मिजोरम में बताया है highest percentage of tribal population out of the total population of the state, Chhattisgarh में बताया गया है second largest tribal population after Madhya Pradesh, Arunachal Pradesh में बताया गया है second highest percentage of tribal population out of total population of the state after Mizoram. तो आपने क्या बताना है कि इनमें से कौन से ऑप्शन करेक्ट हैं? तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन सी। तो इसमें आपका first, second and third option क्या है, ठीक है। Next question is Tochi, Gilgit and Hunza are tributaries of. तो ये किसकी ट्रिब्यूटरीज हैं? तो ये सब ट्रिब्यूटरीज हैं इंडस रिवर की। तो इसका आंसर रहेगा option B. Question number 145 is which of the following monuments bear a similarity to the French war memorial the Arc de Triomphe? तो कौन सा ऐसा मॉन्यूमेंट है जो कि किसकी तरह दिखता है? फ्रेंच वॉर मेमोरियल जिसका नाम है आर्क डे ट्रायम्फ। तो वे है आपका इंडियन गेट। तो ये देखिए पिक्चर में ये किसकी तरह लग रहा है, ये फ्रेंच वॉर मेमोरियल की तरह। तो बात करें हम इंडियन गेट की तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा 70,000 जो इंडियन सोल्जर्स हैं उन्हें क्या किया जाता है, कमेमोरेट। कमेमोरेट का मतलब क्या होता है, उन्हें याद किया जाता है क्योंकि इन्होंने ब्रिटिश आर्मी में अपनी क्या इन्होंने फाइट किया था ड्यूरिंग वर्ल्ड वॉर वन। ठीक है।
Next question is in which city was the Jhanda Satyagraha और फ्लैग सत्याग्रह ऑफ 1923 हेल्ड? और ये क्वेश्चन रिसेंटली एक एग्जाम में पूछा गया था। तो इसका आंसर रहेगा आपका option B Nagpur. Next question is which Indian mountain looks like a giant pyramid and has a flat summit area and two peaks? तो कौन सा है? तो वे है कामेत। तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन डी। और इस क्वेश्चन में एक चीज़ ये भी याद रखना कि जो फ्लैग सत्याग्रह है ये स्टार्ट हुआ था जबलपुर में और इसे कंक्लूड किया गया था नागपुर में। और इस सत्याग्रह को कंक्लूड किया गया था किसकी लीडरशिप के अंडर? सरदार पटेल की, ठीक है। तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन डी कामेत। जो कामेत है ये सेकंड हाईएस्ट माउंटेन है in the Garhwal region of Uttarakhand after Nanda Devi. तो पहले रहेगा नंदा देवी, देन आती है आपकी कामेत, कहाँ पे? Garhwal region of Uttarakhand. It lies in Chamoli district of Uttarakhand, ठीक है। और ये कहाँ पे देखने को मिलेगी आपको? चमोली डिस्ट्रिक्ट ऑफ उत्तराखंड में। Next question is which of the following is not a UT? तो इसमें से कौन सी यूनियन टेरिटरी नहीं है? तो वे है आपकी शिलोंग। तो शिलोंग यूनियन टेरिटरी नहीं है, ये कैपिटल है किसकी? मेघालय की। Next question is with which set of following countries has Arunachal Pradesh common border? तो अरुणाचल प्रदेश का किन के साथ बॉर्डर शेयर करती है ये? तो इसका आंसर रहेगा आपका option C Bhutan, China and Myanmar. Myanmar का पहला नाम क्या था? तो इसे कहते हैं बर्मा, ठीक है। Next question is arrange the following cities in an order from north to south. तो आपने इन्हें अरेंज, अरेंज करना है north to south. Bhubaneswar, Chennai, Hyderabad, Cochin. तो इसका आंसर रहेगा आपका सबसे पहले आएगा भुवनेश्वर, फिर आएगा आपका हैदराबाद, फिर आएगा आपका चेन्नई एंड फिर आएगा आपका कोचिन। तो इसका आंसर रहेगा आपका option A. Next question is the main difference between the Eastern Ghats and the Western Ghats in the matter of. तो जो मेन डिफरेंस देखने को मिलेगा आपको ईस्टर्न घाट और वेस्टर्न घाट में, वह किस में देखने को मिलेगा? तो वह देखने को मिलेगा इसकी कॉन्टीन्यूटी में, क्योंकि यहाँ पे आपको जो आपकी ईस्टर्न घाट्स हैं और जो आपके वेस्टर्न घाट्स हैं, जैसे कि यहाँ पे पिक्चर में आपको दिख रहा है, ये है वेस्टर्न घाट्स, तो ये रहेंगे आपके कॉन्टीन्यूटी में, और लेकिन जो ईस्टर्न घाट्स है यहाँ पे आपको ब्रेकेजेस देखने को मिल रहे हैं, है ना। तो ये इनका डिफरेंस है मेन। और बात करें अगर हम वेस्टर्न घाट की, तो इसमें कौन-कौन सी स्टेट कवर होती है? तो वेस्टर्न घाट्स कवर करती हैं सिक्स स्टेट्स ऑफ इंडिया, जो है आपकी केरला, तमिलनाडु, कर्नाटका, गोवा, महाराष्ट्र एंड गुजरात। और ईस्टर्न घाट्स कौन-कौन सी स्टेट कवर करती है ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे।
Next question is, in which one of the following cities can one never have the sunshine directly overhead at noon? तो कौन सी सिटी है जहाँ पे कभी भी सनशाइन डायरेक्टली नहीं देखने को मिलता ओवरहेड एट नून में, ठीक है, दोपहर के समय। तो कौन सी सिटी है ये? तो इसका आंसर रहेगा आपका option D, Delhi. Next question is, what kind of soil is most suitable for growing cashew nuts? तो कौन सी सॉइल है जो सूटेबल है कैश्यू नट्स को ग्रो करने के लिए? तो वे है आपकी रेड लेटराइट सॉइल। तो इसका आंसर रहेगा आपका option D. Next question is, which state in India has the maximum number of wildlife sanctuaries? तो सबसे ज़्यादा आपको वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज कहाँ पे देखने को मिलेंगी? तो इसका आंसर रहेगा आपका option D, Andaman and Nicobar. तो सबसे ज़्यादा वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी। Next question is, which of the following animals was not native to India? तो कौन सा एनिमल है जो नेटिव टू इंडिया नहीं है? तो इसमें से है, इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन सी, हॉर्स। और जो आपका हॉर्स है ये आपको देखने को मिलेगा, इसका जो एवोल्यूशन हुआ था तो वह देखने को मिला था नॉर्थ अमेरिका में। Next question is, which one of the following cities is called the zero mile centre of India? तो कौन सी सिटी है जिसे zero mile centre of India भी कहा जाता है? तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन डी, नागपुर। और इसे ज़ीरो माइल क्यों कहा जाता है? क्योंकि यहाँ पे आपको the zero mile stone is the geographical centre of India. तो ये है ज्योग्राफिकल सेंटर इंडिया का, और ये कहाँ पे देखने को मिलेगा आपको? महाराष्ट्र में। इसे बिल्ड किया गया था ब्रिटिशर्स के द्वारा। कब? जब क्या हुआ था, ट्रिग्नोमेट्रिकली सर्वे किया गया था 1907 में, ठीक है। Next question is, where is the National War Memorial of India located? तो ये देखने को मिलेगा आपको न्यू दिल्ली में। Next question is, which one of the following is the longest national highway in India? तो कौन सा लॉन्गेस्ट नेशनल हाईवे है इंडिया का? तो इसका आंसर रहेगा आपका option C, national highway 7। जो आपका नेशनल हाईवे 7 है इसे रीनेम किया गया है और इसका नया नाम है नेशनल हाईवे 44। इसका बताया गया है कितना डिस्टेंस है, 2369 किलोमीटर लॉन्ग। और ये आपका कवर करता है कौन सा? तो ये स्टार्ट होगा आपका, आपका Srinagar in north and terminate ख़त्म कहाँ होगा, Kanyakumari in south. Next question is, Salsette island is situated in which state of India? तो ये आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा आइलैंड? तो ये है आपका महाराष्ट्र में। तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन बी। ये देखने को मिलेगा आपको western coast of India in the state of Maharashtra. और जो आपका सेलसेट आइलैंड है, it is one of the most densely populate, populated island. तो यहाँ पे आपको बहुत सी पॉपुलेशन देखने को भी मिलेगी। Next question is, India is the seventh largest country in the world and it covers a total area of approximately.
तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन सी। इंडिया है ये आपका सेवेंथ लार्जेस्ट कंट्री है वर्ल्ड में और ये कवर करता है 3.28 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर, जो कि है आपका 2.4% of the total geographical area of the world. बात करें अगर हम पहली जो आपकी एरिया वाइज कंट्री है तो वे है आपकी लार्जेस्ट रशिया, उसके बाद आता है आपका कनाडा, इसे हम एक निमोनिक से याद रख सकते हैं तो वे है आपका रक्कूबाई। आर से रहेगा रशिया, सी से रहेगा कनाडा, सी से रहेगा चाइना, यू से रहेगा यूएसए, बी से ब्राज़ील, ए से रहेगा आपका ऑस्ट्रेलिया और आई से रहेगा आपका India. Next one is Bol Bom Yatra is usually held in which Indian state by devotees of Hindu religion? तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन बी ओडिशा। और इसमें आपको देखने को मिलेगा कि जो डिवोटीज़ हैं वह अपने नंगे पाँव जो जर्नी है वह करते हैं और यहाँ पे होली वाटर दिया जाता है शिवा को, शिवा की श्राइन पे चढ़ाया जाता है। कौन से मंथ में? श्रावण मंथ में, ठीक है। Next one is the Narmada river originate in. तो जो नर्मदा रिवर है ये कहाँ से ओरिजिनेट होती है? तो इसका आंसर रहेगा सतपुड़ा रेंज। तो इसका जो ओरिजिन रहता है वह रहता है आपका अमरकंटक प्लेट्यू मध्य प्रदेश। और जो आपकी नर्मदा रिवर है ये कौन सी स्टेट में से फ्लो करती है? मध्य प्रदेश, गुजरात। और इसे हम कहते हैं life line of Madhya Pradesh and Gujarat. Next question is state game of Madhya Pradesh. तो कौन सी है स्टेट गेम मध्य प्रदेश की? तो वे है मालखम्ब। तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन ए। तो जो आपकी मालखम्ब ये डिराइव हुआ है टर्म कहाँ से? माल, इसका माला mean wrestler and खम मीन पोल। तो इसका जो मीनिंग है वे है रेसलिंग पोल। और इसको जो दिया गया था स्टेट गेम का दर्जा वह दिया गया था 9 अप्रैल 2013 में। Next question is the hill station of Matheran is located in. तो ये आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा? तो ये है महाराष्ट्र में। तो इसका आंसर रहेगा आपका option A. Next question is which one of the following processes of weathering belongs to both mechanical and chemical weathering? तो कौन सा? तो वे है क्रिस्टलाइजेशन। तो इसका आंसर रहेगा आपका option D. Next question is name a cold desert region of India. तो कौन सा है? तो ये है आपका लद्दाख। तो इसका आंसर रहेगा आपका option B. Next question is highest bajra producing state in India. तो सबसे ज़्यादा बाजरा कहाँ पे प्रोड्यूस किया जाता है? तो ये देखने को मिलेगा आपको राजस्थान में। तो इसका आंसर रहेगा आपका option A. Next question is contour bunding is a method of soil conservation used in. तो जो कंटोर बंडिंग की जाती है इससे सॉइल की कंजर्वेशन होती है और इस मेथड को यूज़ किया जाता है कहाँ पे?
तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन बी। तो इसे प्रैक्टिस किया जाता है हिली एंड स्लोपी और माउंटेन एरिया, क्योंकि यहाँ पे जो सॉइल की प्रोडक्टिविटी रहती है वह बहुत लो रहती है। Next question is the Bori wildlife sanctuary is located in which state? तो ये जो आपकी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ये कहाँ पे है? तो ये है आपकी होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट ऑफ मध्य प्रदेश। तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन ए। और जो आपकी ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा mixed deciduous and bamboo forest. Next question is soil erosion on hill slopes can be checked by. तो किसके द्वारा चेक किया जाता है सॉइल इरोजन को हिल स्लोप्स में? तो इसे किया जाता है टेरेस कल्टीवेशन से। तो इसका आंसर रहेगा आपका option A. Next question is when was Uttarakhand separated from Uttar Pradesh to form new state? तो ये हुआ था 9 नवंबर 2000। तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन डी। तो इस साल में तीन स्टेट्स की फॉर्मेशन हुई थी। एक थी आपकी छत्तीसगढ़ जिसकी फॉर्मेशन हुई थी 1 नवंबर 2000, फिर है आपकी उत्तराखंड 9 नवंबर 2000 एंड फिर है आपकी झारखंड जिसकी फॉर्मेशन हुई है 15 नवंबर 2000। Next question is the Satpura range situated between two west flowing rivers they are. तो कौन सी दो रिवर्स हैं? तो वे है आपकी नर्मदा एंड तापी। तो इसका आंसर रहेगा आपका option B. Next question is Mekhela Mekhela Chador is a traditional dress from the state of. तो कौन सी स्टेट की है ये ड्रेस? तो ये है असम की। तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन सी। और इसे डाला जाता है किसके द्वारा? वीमेन ऑफ असम के द्वारा। ठीक है। Next question is Malabar is covered by which types of vegetation? तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी ट्रॉपिकल एवरग्रीन। जो आपका मालाबार कोस्ट है ये देखने को मिलेगा वेस्टर्न कोस्ट ऑफ इंडिया में, और यहाँ पे आपको हाईएस्ट रेनफॉल देखने को मिलेगी फ्रॉम साउथ वेस्ट मानसून। और ये कौन से मंथ में होती है? जून में। और यहाँ इस, इसी कारण यहाँ पे आपको एवरग्रीन फॉरेस्ट देखने को मिलती है क्योंकि यहाँ पे बारिश बहुत होती है। Next one is which of the following is tropical grassland? तो कौन सा है ये? तो इसका आंसर रहेगा आपका option A savanna. Next question is the landlocked natural harbour along the east coast of India is. तो कौन सा है? तो ये है आपका विशाखापट्टनम। तो इसका आंसर रहेगा आपका option A. Next question is which river is called Dihang in India? तो किसे कहा जाता है? तो वे कहा जाता है ब्रह्मपुत्रा को। जो ब्रह्मपुत्रा है इसका राइस देख, ये ओरिजिन है इसका तिब्बत से, जहाँ पे इसे कहा जाता है सैंगपो। और जब ये इंडिया में आती है, ये एंटर करती है अरुणाचल प्रदेश से, तो तब इसका नाम हो जाता है Dihang. Next question is the Himalayas are approximately how many kilometres broad? तो कितने हैं? तो इसका आंसर रहेगा आपका option A 150 to 400 kilometre.
Next question is which state is known as land of setting sun in India? तो देखिए जहाँ पे सनराइज़ होता है सबसे पहले तो वे है अरुणाचल प्रदेश, और सनसेट की बात करें तो वह आपका आएगा राजस्थान। तो इसका आंसर रहेगा आपका option A. Next question is Saga Dawa is the festival of which state? तो कौन सी स्टेट का है? तो ये है सिक्किम का। तो इसका आंसर रहेगा आपका option C. Which rock system has the maximum concentration of minerals? तो सबसे ज़्यादा मिनरल्स आपको कौन सी रॉक सिस्टम में देखने को मिलेंगे? तो वे है आपका धरवार सिस्टम। तो इसका आंसर रहेगा आपका option B. Almost all major metals of the country जैसे कि iron, copper, gold, chromium etcetera, ये सब आपको यहाँ से मिल सक, मिल मिल पाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वन इज काल बैसाखी और नॉरवेस्टर ओरिजिनेट इन। तो देखिए काल बैसाखी और नॉरवेस्टर एक ही का नाम है। तो ये कहाँ पे देखने को मिलते हैं? तो ये देखने को मिलते हैं छोटा नागपुर प्लेट्यू में। और जो आपके ये काल बैसाखी और नॉरवेस्टर्स हैं ये बेसिकली क्या हैं? Violent thunderstorms in the Gangetic plain of India, ठीक है। तो ये बेसिकली थंडरस्टॉर्म्स तूफान होते हैं। Next question is as per state census 2011 which of the following is the least popular state of India? 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग सबसे कम पॉपुलेशन आपको कौन सी स्टेट में देखने को मिलेगी? तो वे है सिक्किम, और सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगी यूपी में। Next question is Lipulekh pass is in which state of India? तो जो लिपुलेख पास है ये कौन सी स्टेट में है? तो ये है आपका उत्तराखंड में। तो इसका आंसर रहेगा आपका option C. Next question is the total area of the Republic of India is of the order of, तो कितना है? तो ये आएगा आपका option B 3.3 million square kilometre. Next question is where is the Registan desert located? तो ये देखने को मिलेगा आपको अफगानिस्तान में, और अफगानिस्तान की कैपिटल क्या है? तो वे है Kabul. Question number 188 is the state with the largest area under wasteland is. तो कौन सी स्टेट है जहाँ पे आपको सबसे ज़्यादा बंजर भूमि देखने को मिलेगी? तो वे है राजस्थान। और अगर हम इंडिया की बात करें तो कौन सी ऐसी स्टेट है जो एरिया वाइज सबसे पहले नंबर पे है? तो वे भी है आपकी राजस्थान, ठीक है। Next question is Jadugoda mines are famous for. तो किसके लिए फेमस है ये माइंस? तो ये है यहाँ पे देखने को मिलेंगे uranium deposits. Next question is which of the following soil is suitable for cotton production? तो कौन सी सॉइल है जो सूटेबल है कॉटन प्रोडक्शन के लिए? तो वे है आपकी रेगुर सॉइल। तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन बी। और जो इसे हम कहते हैं कौन सी, ब्लैक सॉइल भी इसे कहा जाता है, ठीक है।
और जो आपकी ये सॉइल है ये रिच होती है किसमें, इसके अंदर देखने को मिलेगा आपको आयरन कंटेंट भरपूर मात्रा में। तो यहाँ पे हमारा ये आज का टॉपिक ख़त्म होता है। आई होप आपको ये टॉपिक अच्छा लगा हो। Thank you so much for watching this session.